आज की इस वीडियो में मैं आपको Consultant और Advisor के दरमियान जो डिफरेंसेस हैं, जो इनका कॉन्सेप्ट आपको ईजी वे में एग्जांपल के साथ बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। देखिए, Consultant जो है वो उसका मेजर फोकस होता है कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम से रिलेटेड, उस प्रॉब्लम से रिलेटेड उसने सोल्यूशन प्रोवाइड करना होता है। जैसे कोई ट्रैवल एजेंसी की कंसल्टेंसी प्रोवाइड कर रहा है तो ट्रैवल एजेंसी से कंसल्टेंसी से मुराद ये है कि लाइक आपने कोई वीज़ा अप्लाई करना बाहर का, तो आपको डॉक्यूमेंटेशन का नहीं पता, आपको प्रोसेस का नहीं पता, तो Consultant क्या करेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन देगा, सारी डॉक्यूमेंटेशन आपकी करेगा, इन दी रिटर्न आपसे कुछ फ़ी ले लेगा। ये Consultant का स्पेसिफिक प्रॉब्लम के ऊपर फोकस होता है। Advisor जो होता है ना, उसका लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज़ के ऊपर, ऑन गोइंग प्रॉब्लम्स के ऊपर उसका फोकस होता है। लाइक जनरल गाइडेंस वो करता है, long term decision making strategy से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग करने में वो आपको हेल्प करता है, प्लानिंग, लॉन्ग टर्म प्लानिंग से रिलेटेड वो आपको गाइड करता है। Advisor का ये कॉन्सेप्ट होता है। जो स्कोप की अगर बात की जाए तो Consultant जो है वो प्रोजेक्ट बेस्ड होता है। लाइक जैसे एक सिंपल प्रोजेक्ट दिया आपने किसी को, लाइक ट्रैवल कंसल्टेंसी बंदे को कि लाइक मेरा ये वीज़ा लगवा दी, उसके बाद उसका आपका कोई तल्लुक नहीं, काम ख़त्म। शॉर्ट टर्म होता है ये, शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट बेस्ड होता है। बट जो Advisor है वो ऑन गोइंग उसका साथ आपका रिलेशन चलता है। Advisor में लाइक आपके कोई आपका प्रोफेसर है जिसने आपको पढ़ाया तीन चार साल, वो भी हो सकता है, कोई आपका मेंटोर हो सकता है, या कोई ऐसा बंदा जो ऑलरेडी उस फील्ड में बहुत सक्सेसफुल है, वो Advisor आपका हो सकता है। अगर रोल की बात की जाए तो जो Consultant है वो एनालिसिस करता है प्रॉपर, ठीक है, आपको एनालिसिस करके रिकमेंडेशन देता है, अच्छे से जो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग की तरफ जाता है। उसी तरफ अगर देखा जाए तो Advisor जो है वो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करता है, ठीक है, कौंसल काउंसल प्रोवाइड करता है, ठीक है, इंफॉर्मेशन देता है आपको, आपको अच्छी डिसीजन लेने के लिए नॉलेज प्रोवाइड करता है, लॉजिक्स प्रोवाइड करता है। कंपनसेशन की बात की जाए तो जैसे मैंने आपको बताया Consultant फ़ी लेता है, बट Advisor जो है वो लॉन्ग टर्म आपके साथ अटैच होता है, वो इक्विटी पे काम करता है, रिटेनर पे काम करता है वो। अगर ड्यूरेशन की बात की जाए तो मैंने बताया ये शॉर्ट टर्म है, Advisor लॉन्ग टर्म है। डिसीजन मेकिंग की बात की जाए तो जो Consultant है वो उस, उस रिकमेंडेशन देता है, Advisor जो है आपको इन्फ्लुएंस रिलेटेड डिसीजन करवाता है। रिलेशंस की बात की जाए तो Consultant जो है वो लाइक एक्सटर्नल हो सकता है, बट Advisor कोई आपका इंटरनल भी हो सकता है, लाइक आपकी फैमिली में से भी कोई आपका Advisor हो सकता है और एक्सटर्नल भी हो सकता है Advisor में, बट जो Consultant है वो मेजोरिटी एक्सटर्नल ही होते हैं। और सिमिलरिटीज़ की बात की जाए तो इनमें सिमिलरिटीज़ क्या है, Consultant और Advisor दोनों स्पेशलाइज्ड नॉलेज प्रोवाइड करते हैं हमें किसी भी चीज़ से रिलेटेड, और गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, रिकमेंडेशन प्रोवाइड करते हैं। ये दोनों में कॉमन चीज़ है, दोनों में सिमिलरिटीज़ हैं। और ट्रस्ट की बात की जाए तो बोथ दोनों पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं, दोनों की क्रेडिबिलिटी है एक। तो ये इनका कॉन्सेप्ट था। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.